इस वीडियो हम बात करने वाले हैं कि आप एक मुवाइल फोन में दो वाटसप कैसे यूज़ कर सकते हैं अभी जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं कि मेरे फोन में यहाँ पर आपको दो वाटसप दिखाई दे रहे होंगे यहाँ पर मैं जो पहला WhatsApp उपन करता हूँ तो यहाँ पर मेरा यह वाला WhatsApp अकाउंट चल रहा है यहाँ पर मैं आपको प्रोफाल में भी जाद के दिखा देता हूँ तो अभी जासे देख सकते हैं कि मेरा यह वाला WhatsApp अकाउंट यहाँ पर पहले WhatsApp में चल रहा है उसके बाद यहाँ पर मैं दूसरा WhatsApp ओपन करता हूँ तो यहाँ पर यह मेरा दूसरा WhatsApp अकाउंट यहाँ पर चल रहा है तो कुछ इस तरह से आप भी एक ही मुवाइल के अंदर दो WhatsApp यूज़ कर सकते हैं आप कैसे करना है इसके लिए वीडियो को कंप्रीर लास तक देखे और यदि आप चैनल पर पहले वारा हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके गंटी का आइकॉन को दबा लिए अब यहाँ पर मैं आपको दो तरीके बताने वाला हूँ जिससे कि आप अपने फोन में एक साथ दो WhatsApp को चला पाएंगे तो जो पहला तरीका है इसके लिए आपको जाना है अपने फोन की सेटिंग में सेटिंग में आ जाने के बाद यहाँ पर आपको थोड़ा से नीचे स्क्रोल करके आना है यहाँ पर आपको एक ओप्सन मिलेगा एप्स Firebase का हो सकता है कि आपके फोन में कोई दूसरी सेटिंग हो तो आपको आपको शेप्से पर चला जाना है इसससके पर आने वाफ यहाँ पर आपको कई सारह आप्सन मिलेंगे और यहाँ पर आपको इक ओप्सन इसकलन YouTube dual apps यहां पर आपको dual apps नाम से भी option मिल सकता है क्योंकि इसके अलग-अलग names होते हैं अलग-अलग phones में तो अभी यहां पर आपको app kloner या फिर dual apps के option पर चले जाना है यहां पर आनिक बाद आपको यहां पर जो दूसरा WhatsApp हो create हो चुका है अब यहां पर आप इसे open करेंगे तो यहां पर आपको एक नया WhatsApp account create करने का option मिल जाएगा इस पर आप नया number restart करके अपना दूसरा WhatsApp account चला सकते हैं अब यहां पर मैं आपको दूसरा तरीका शेयर करता हूं दो वार्टसप को चलाने का तो यहां पर आपको क्या करना है जो भी आपका WhatsApp है उसे आपको open कर लेना है उसके बाद यहां पर आपको ऊपर थ्री डॉर दिखाए दे रहे हैं आपको इस पर क्लिक करना है इसके बाद यहां पर आपको नीचे सकते है अपको इससे कमेंट करके बता सकते हैं